प्रिसन जीवन की बिसेशता है तो इस पोयम में पोयट जो हैं वो हमें प्रिसन जीवन की बिसेशताओं के बारे में बताते हैं कि एक विक्ती को जीवन में प्रिसन रहने के लिए उसके पास किन बिसेशताओं का होना आवश्यक है The poem Character of a Happy Life is composed by Sir Henry Watton Poem Character of a Happy Life Sir Henry Watton द्वारा रचित है In this poem the poet tells us about some characters of the life of a real happy man इस पोयम में पोयट जो है वो हमें एक वास्तविक प्रिसन बिसेशताओं के बारे में बताता है According to the poet कवी के अनुसार A happy man is he who is fully independent from others कवी के अनुसार एक वास्तविक प्रिसन बिसेशती वह होता है जो अन्य लोगों से स्वतंत्र होता है Such a man is honest, truthful and the master of which peasants इस प्रिकार का वेक्ती इमांदार होता है, सत्यवादी होता है और अपनी च्छाओं का मालिक होता है He is not afraid of death, वह मिर्त्यू से नहीं डरता है He is God-fearing, वह ईस्वर से डनने वाला होता है And also passes his time with good works and friends और वह अपना समय अच्छे पुस्तकों या अच्छे मित्रों के साथ व्यतीत करता है अर्थात वह अपना समय बरबाद नहीं करता है He is not jealous of anyone, वह किसी से इरस्या नहीं करता वह किसी की प्रिकती से जलन नहीं करता है, इरस्या नहीं करता है He does not hope to rise much and he does not fear to fall वह एक ऐसा व्यक्ती होता है, जिसका व्यवार संतुलित होता है वह ना तो उपर उठने की आसा करता है, और नहीं वह नीचे गिरने से डरता है अर्थात हार और जीत, खुस और दुख, दोनों इस्तितियों मुस्का सभाव समाने बरबाद In this way, although he has nothing, yet he has everything फिर इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि यद्धिप्यूस व्यक्ती के पास सांसारिक संपत्ती के रूप में ज़्यादा कुछ नहीं होता है Yet he has everything, फिर भी उसके पास सब कुछ होता है Because he is always happy in life क्योंकि वह जीवन में हमीशा प्रसन रखता है Contentment is the key to happiness in life Santos, जीवन में प्रसनता की कुझी होती है So now the students, please learn this summary and note it down in your copy Goodbye